हेलो फ्रेंड्स, हमारा चल रहा था क्लास ट्वेल्थ का अनसोल्ड के क्वेश्चन आंसर। लास्ट वीडियो में हमने डीकम्पोजिशन, अपघटन की प्रक्रिया और बहुत सारे short note important question cover कर लिए थे। उन सब के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और Playlist भी बनी हुई है अनसोल्ड नाम से, आप जाकर देख सकते हैं। जो आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे वो है phosphorus cycle, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो phosphorus cycle आपकी लॉन्ग क्वेश्चन में आती है कि phosphorus cycle का वर्णन कीजिए, तो उसमें आपको थ्योरी डेफिनेशन लिखनी होती है और साइकिल बनाकर आनी होती है। ठीक, ये तीन नंबर में भी आ जाती है और कभी-कभी सिर्फ डेफिनेशन भी आ जाती है। तो आज हम इस वीडियो में यही कवर करेंगे। तो पहले मैं आपको डेफिनेशन समझा देती हूँ, उसके बाद हम साइकिल को समझेंगे। साइकिल में इतना कुछ समझने वाला नहीं है, इसमें आपको सिर्फ याद करना है, लेकिन जो मेन है वो डेफिनेशन है। ठीक, तो पारिस्थितिक तंत्र, पारिस्थितिक तंत्र को क्या बोलते हैं? इकोसिस्टम। इसके ऊपर, पूरे इकोसिस्टम के ऊपर आपका एक चैप्टर है, वो अभी आगे है, तो हम अनसोल्ड कंप्लीट होने के बाद इकोसिस्टम का चैप्टर कवर करेंगे। ठीक, तो पारिस्थितिक तंत्र इकोसिस्टम के सभी स्वपोषी व परपोषी में, स्वपोषी जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं और परपोषी जो दूसरों के ऊपर क्या है, निर्भर रहते हैं भोजन के लिए। तो सभी स्वपोषी व परपोषी में phosphorus, phosphorus जीव द्रव्य पदार्थों, फॉस्फोलिपिड आदि का एक महत्वपूर्ण घटक माना जाता है। मतलब जितने भी स्वपोषी या परपोषी हैं उनमें जो phosphorus है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और एक महत्वपूर्ण घटक, घटक माना जाता है। मानव द्वारा निर्मित पारितंत्र में, मतलब जो ह्यूमंस हैं उनके द्वारा इकोसिस्टम में जो phosphorus है, पी फोर मीन्स, यहाँ पे पी फोर का मीन्स क्या है, phosphorus रासायनिक उर्वरकों के रूप में भी मृदा में मिलाया जाता है। मतलब जो phosphorus है पारिस्थितिक पारिस्थितिक तंत्र में जो बन रहा है, ठीक, इकोसिस्टम में जो निर्मित हो रहा है phosphorus, वो रासायनिक उर्वरकों में किसके द्वारा मिलाया जा रहा है, मानव द्वारा। तो मानव द्वारा निर्मित पारितंत्र में phosphorus रासायनिक उर्वरकों के रूप में भी मृदा में मिलाया जाता है। इसके अतिरिक्त इसे चट्टानों के अपक्षय तथा कार्बनिक पदार्थों के अपघटन से भी phosphorus मृदा को प्राप्त होता है। मतलब चट्टानों के अपक्षय होते हैं तथा कार्बनिक पदार्थों का जो अपघटन होता है उससे भी क्या होता है, phosphorus प्राप्त होता है। किसे प्राप्त होता है, मृदा को, सॉइल को प्राप्त होता है। phosphorus को पौधे मृदा से अपनी जड़ों द्वारा ऑर्थोफॉस्फेट, ऑर्थोफॉस्फेट का सूत्र एच थ्री पी ओ फोर के रूप में ग्रहण करते हैं। मतलब इस लाइन का मीनिंग क्या हुआ कि जब जो हमारे प्लांट्स हैं वो जब सॉइल से, मतलब जो पौधे हैं जब वो मृदा से phosphorus ग्रहण कर रहे हैं अपने न्यूट्रिशन के लिए, तो वो उसे डायरेक्ट phosphorus की फॉर्म में नहीं ग्रहण कर रहे हैं, वो phosphorus की जगह मृदा से ग्रहण कर रहे हैं किस रूप में, ऑर्थोफॉस्फेट के रूप में। जब पौधे सॉइल से ले रहे हैं क्या phosphorus, तो direct in the form of phosphorus में नहीं ले रहे हैं, वो ले रहे हैं ऑर्थोफॉस्फेट की फॉर्म के रूप में ग्रहण करते हैं। तथा द्वितीयक उत्पादक मीन्स सेकेंडरी प्रोड्यूसर phosphorus को कार्बनिक phosphorus के रूप में प्राथमिक उत्पादकों से प्राप्त करते हैं। अब इसकी लाइन क्या हुई, का मतलब क्या हुआ कि जो तुम्हारे द्वितीयक उत्पादक हैं मीन्स सेकेंडरी प्रोड्यूसर, phosphorus को जब प्राप्त करते हैं, ठीक, तो किससे प्राप्त कर रहे हैं पहले ये देखो, जो द्वितीयक उत्पादक हैं वो phosphorus किससे प्राप्त कर रहे हैं, प्राथमिक उत्पादक से, प्राइमरी प्रोड्यूसर से। लेकिन किस रूप में कर रहे हैं, कार्बनिक phosphorus के रूप में कर रहे हैं। ठीक, इसकी लैंग्वेज भारी है लेकिन बहुत इजी, मैं आपको अच्छे से समझाती हूँ कि जो द्वितीयक उत्पादक हमारे phosphorus प्राप्त कर रहे हैं वो किससे प्राप्त कर रहे हैं, प्राथमिक उत्पादक से। किस रूप में कर रहे हैं, कार्बनिक phosphorus के रूप में। ठीक, एक बार और मैं आपको इजीली समझा देती हूँ कि इकोसिस्टम के जितने भी स्वपोषी हैं और परपोषी हैं उनके लिए क्या है, phosphorus बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट घटक है। और जो मृदा में कैसे बनता है कि जैसे चट्टानों के अपक्षय, कार्बनिक पदार्थों के अपघटन से क्या है, सॉइल में ये मिक्स हो जाता है, मृदा को प्राप्त होता है। ठीक, और जो हमारे मिट्टी से, जब पौधे मिट्टी से क्या कर रहे हैं, phosphorus प्राप्त कर रहे हैं, तो वो उसे phosphorus की फॉर्म में प्राप्त नहीं कर रहे हैं, किस फॉर्म में प्राप्त कर रहे हैं, ऑर्थोफॉस्फेट के रूप में ग्रहण कर रहे हैं। और जब द्वितीयक उत्पादक क्या कर रहे हैं, phosphorus को ग्रहण कर रहे हैं, किस रूप में, कार्बनिक phosphorus के रूप में, और किससे कर रहे हैं, प्राथमिक उत्पादकों से। ठीक, ये तो हो गई इसकी डेफिनेशन। यही सब हमें जो हमने लिखा है ये सब हमें साइकिल के रूप में दिखा देना है। तो इसमें साइकिल में हमें कुछ याद नहीं करना है, ना ही कुछ समझने का है। इसमें बस आपको एरो किस साइड लग रहा है ये ध्यान रखना है, और ये ध्यान रखना है कि नेम किस जगह क्या लिखना है। ठीक, तो इसके बनाने का तरीका क्या है कि पहले आप बाहर का नहीं बनाएंगे, ठीक, पहले आप क्या करेंगे, ये चारों नाम लिखेंगे थोड़े थोड़े स्टैंड पे। ठीक, फर्स्ट है marine and land plants. Land plants means भूमि पर पाए जाने वाले पौधे, और मैराइन मीन्स समुद्री। ठीक, इसके बाद मैराइन एंड लैंड प्लांट्स लिखा, उसके बाद हम इधर एरो लगाएंगे। ठीक, इसके बाद लिखेंगे मैराइन एंड लैंड एनिमल्स, समुद्री एनिमल्स, भूमि पर पाए जाने वाले। यहाँ क्या था, प्लांट्स, उसके बाद यहाँ पर क्या है, लैंड एनिमल्स, फिर एरो लगाएंगे। उसके बाद लिखेंगे हम बैक्टीरिया, ठीक, जीवाणु। ठीक, यहाँ पे दो एरो लग गए और ये वाले एरो जो है ये इस साइड लगेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे dissolve phosphate in ocean, lakes and soil, means जो डिजॉल्व्ड मिक्स हो गई है फॉस्फेट किसमें, इन ओशियन समुद्र में, ठीक, लेक्स झील में, सॉइल मिट्टी में। ठीक, उसके बाद बैक्टीरिया जो मैराइन लैंड एनिमल्स हैं उसका एरो, और dissolve phosphate in ocean lake soil इसका एरो, ये दोनों एरो किसके बीच लगने हैं, बैक्टीरिया के बीच, और ऊपर के दो एरो इस टाइप लगने हैं, मतलब ठीक एंटी क्लॉकवाइज ये इधर को लगने हैं, और बैक्टीरिया के जो ये दोनों हैं ये बैक्टीरिया की साइड लगने हैं। ठीक, तो marine and land plants, marine land animals, bacteria, dissolve phosphate in ocean, lake, झील। ओशियन माने समुद्र, लेक झील और सॉइल मृदा। उसके बाद देखो क्या करना है, बीच में एक बड़ा सा एरो लगाना है, उसके ऊपर लिखना है डेथ एंड डीकम्पोजिशन, मीन्स इस पूरी क्रिया के बीच, ठीक, इन एरो के बीच या फिर पूरी प्रोसेस के बीच डेथ भी होती है और डीकम्पोजिशन, डेथ मृत्यु, डीकम्पोजिशन माने अपघटन। और डीकम्पोजिशन की भी साइकिल आती है, उसके लिंक मैंने इससे पहले वीडियो बनाई थी, उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक। और इस मैराइन और इन दोनों के बीच भी एक प्रोसेस होती है, जिसमें क्या होता है, एनिमल क्या करते हैं, फीडिंग करते हैं और डाइजेशन, खाना खाते हैं और डाइजेशन करते हैं, ठीक। इस एरो के ऊपर लिखना है हमें डेथ और एक्सक्रीशन, ठीक, और इस एरो के ऊपर डीकम्पोजिशन, ठीक। इतना समझ आ गया। फिर जब हम अंदर के चारों लिख लेंगे उसके बाद हमें एक एरो इधर लगाना है ऐसे करके, ठीक, और यहाँ पर लिखना है phosphate in the form of rock in sea and on earth. इसका मतलब हुआ जो फॉस्फेट है इन द फॉर्म मतलब किस रूप में है, रॉक मीन चट्टान के रूप में है, कहाँ पे है, सी समुद्र में, और एंड ऑन अर्थ, ठीक। तो phosphate in the form of rock in sea and on rock earth, ठीक। उसके बाद एक एरो हमें इधर लगा देना है। तो ये जो साइकिल है ये बहुत ज़्यादा इजी है। इसमें आपको क्या करना है बनाने के लिए, पहले चार अंदर के लिखने हैं, उनके एरो लगाने हैं। जो बाहर वाले एरो है उसके लिए सिर्फ आपको ये वाला नाम लिखना है और कुछ नहीं करना, सिर्फ ये लिखना है और इस वाले से एरो ये इधर लगा देना है और ये एरो इधर लगा देना है, ठीक। यूज़ ऑफ फर्टिलाइजर्स, यहाँ पे क्या है, फर्टिलाइजर्स का यूज़ हुआ है उर्वरकों का। ऊपर लिखना है डीकम्पोजिशन एंड सेडिमेंटेशन, इसका मतलब तलछटीकरण, ठीक। तो ये हो गई आपकी phosphorus cycle और इसकी थ्योरी। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना। Thank you for watching.